कि यहां आप कोदी आपको दर मुझा रहा हूं जो कर रहा हूं दोस्तों आप यह देख सकते हैं अपना घर पूरा परिवार रहें जाना है और अगल वगल में खेट खले आने इसी घर के अंदर दोस्तों तहां पर परिवार रहता है हुए पर साप रहता है उस्तों साप का नाम आते ही आप समझ सकते हैं इनसे डर और बहुत रहता है गर्मी के महिने में यह साप ज्यादा ज्यादा निकलते हैं चलिए दिखा दीजिए घर के अंदर दोस्तों आप यह देख सकते हैं यह घर के अंदर ही हमारे गाओं में पहले इस प्रेक है से रशूंई घर भाग जाता था जिसके अंबर जो भी बोजन पकता था तो रसूं से भरा रहता राज दोस्तों हर गर में कीचेन लूम तैयर हो गया है चोड़ा बहुत माहौल की शाहिं जासा बना रहता है चली दोस्तों यह होता ही है जहां पर अनाज होता है वहीं पर चुवा होता है और चुवा को खाने में सांप हमारी घरों में अक्सर प्रिविस्ट करते हैं यह सांप हो सकता है यहीं से अंदर आया हो आई या कोई पर किसी तरीप से लेगे जाए दोस्तों आ चुके हैं यहां पर हूं यहां इंट रखने हो जो तो यह इंट रखे हुए आप देख सकते हैं और इसी के नीचे साफ है वो कि चलिए धीरे दोस्तों मैं इसको हटाता हूं और आपको दिखाता हूं चलिए तभी हम इसको अधा देखिए पूरा लागा है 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 यह थोड़ा सांधी रखें अधिया यह दिए इन भी पूर खोर जाए कि नहीं ठरब है तो इस तरफ कोजिए यहां साथ खोड़ा सब्सक्राइब कर दो कि बता रहे हैं कहां मिट्टी बैठाया है कहां मिट्टी बैठी हो जोड़िया है और इसको पीछे ही हमारी छड़ी दोस्तों आप यह देख सकते हैं यह जो है आप यह चोड़ी से चोड़ी जगहों में अक्सारा करें चिपता रहता है और इसका नाम इंग्लिस में दोस्तों इंडियान स्पेक्टिकल्ड कोब्रा और इसी को हमारे गाओं में फिटार या तो गिहून के नाम से और कुछ करेंगे इसके बारे पहले सुनिये यह काटे का तो असे बचना है यह तो दिमाग नहीं लगाएंगे आप अब बोली तो दोस्तों होता ही है गर्मी के महीने में इसके काटने के बाद बहुत से जादा मृत दरबढ़ती है हमारे भारत में तो हर साल पचास साथ हजार लोगों की मृत हो जाती है सापों के काटने के बाद और बहुत सारा अंद्विस्वास पहला है कि जब भी साप काटता है लोग जड़ी बुटी जाड़ को तंत्रमंत्र यहां वहां के चक् कीजिए लोगों को बचाने के लिए एकाम कीजिए इसके काटने के बाद 40-50 मिट का टाइम होता है इंसान के पास बहुत तीजी से सूजन होती है जहां पर काटता है दोस्तों 30 मिट आदे गंटे जाते-जाते हैं उल्टिया होती है चक्कार आता और आँखों से अब मैं इसको यहां से निगलता हूं जाए जोस्तों यह इसकी जो लंबाई है लगभण यह दोस्तों इसकी पूरी लंबाई लगभण साड़े चार से पांच पीट होती है हमारे भारत में और अलग अलग बेसों में दूस्तों यह बहुत ही रंग विरंगे भी होते हैं कई कलर में भी ताया जाता है चलिए एक चीजी यह बताना चाहता हूं यह दोस्तों बगए लगे बगए पिसी नुकसान के किसी नुकसान नहीं पुछाता है यह दोस्तों अपने प्राणों को बचाने के लिए इंसान से थोड़ा दूर भागता है लेंकि रात के अंधेरे में यह जादा से जादा बाहर निकलता है चलिए हम इसे बाहर लेग से हैं अब दोस्तों इसको हम पाइक करते हैं यहां से काफिक लिए लेक्ज़ करते हैं इसके काटने के बाद कुछ होता नहीं बस इंसान मर जाता है अरे मर जाते हैं चले दोस्तों हम इसको पाइक करते हैं और यह दोस्तों काफी बड़ा भी हो चुका है तो थोड़ा ध्यान रखिए यह जैसे ही दपता है बड़ा हादसा नुक्सान पहुंचाता है कि यह यह कई रखिया है यहां कभी किसी को साफ काटा भी है क्या हुआ है क्या हुआ बड़ी के बाद क्या फिरके रहाए इसके बाहने है नहीं समझाहारे सोर कर रहनेताहिए तो दोस्तों इसी प्रकार से ये छोटे भी लहोल को जैसे ही समझता है इंधेरा उसमें जाकर की बड़े आराम से बढ़ जाता है ये रात के समय में ज्यादा निकलता है तो थोड़ा से आप भी अपने घर के परिवार के साथ असे हाथों में टार्च दीजे और जब भी कही साथ में ठार्च कुछ है इसे दोस्तों प्रकार से बैजवानों को बचाते हुए हैं फिर मिलते हैं किसी लेकिप वीडियो में दोस्तों वीडियो को दूर तक शेर कीजेगा और प्यारा-सा कमेंट जरूर कीजेगा गर्मी का महिना है तो थाएंगे दोस्तों आज के लिए बसी इतना ही और फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो ने और तब तक के लिए आप सभी को जैहिन देता है